नमस्कार, मेरा नाम रेच्छन इद्वन्शी है और आप मुझसे गोदान सुन रहे हैं। 43 अध्याय मैं आपको पढ़के सुना चुकी हूँ, आज 44 चेप्टर यानि 44 अध्याय की बारी आ गई है। 43 अध्याय तक आते आते, प्रेमचन जी किसानों की समस्याओं को और उनकी विक्राल परिशानियों को इतने विकट्टम रूप में लिख रहे हैं कि पाठक के तौर पर अगर आप संजीदा होके सुन रहे होंगे, तो कंठ भराता है अगर आप उसको और वो ऐसा लिखते ही है प्रेमचन जी कि इमाजन करता है पाठक पढ़ते वक्त ऐसा लगता है कि सब कुछ सामने हो रहा है, 43 वर्ध्याय में आपने सुना कि बमुश्किल कुछ जुगाड हुई हो रही कि यहां और उसने नोखे राम से, नहीं, दाता दीन से, पंडिर दाता दीन से सौदा टै करक से आधी फसल उनको देने के आश्वासन पर उनसे बीज उधार लेकर के खेती शुरू की उख, गाड़ी, जोती, खेत अपने तयार किये, जब वो बारी आ गई है कि आज फसल जो है वो काटी जाएगी, उख काटी जाएगी, उख मने जिसको गन्ना कहते हैं, तो उस वो प जाएगी, आपने देखा कि उख जैसे ही निकालने के लिए लोग बहुचे है, सोभा है, होरी है, और होरी बहुत आशंकित है कि उसे कैसे मिलेगा, कितना मिलेगा, क्योंकि जो उख है वो अल्रेडी दातरीन से ये पैक्ट हो चुका है कि आध्धा फसल जो है, वो दातरीन को दे देगा होरी उसके अलावा फिर जो उख बेचने के बाद जो पैसे आएंगे उसमें भी बहुत सारे दावेदार हैं और यही सारा वर्णन जो है वो प्रेमचन जी ने किया है कि उख निकालने से पहले यानि उख की जोताई करने से पहले सोभा और होरी आपस में मिंत्रना कर रहे हैं विचार कर रहे हैं अपनी शंकाओं को व्यक्त कर रहे हैं कि कितना उन्हें हासिल होगा होरी चुकि बहुत अनुभवी है उसे पता है कि दशकों से क्या होता आया है जब फसलें तयार हो जाती हैं तो किस तरीके से गिद की तरह मिलता है कितना घर जा पाता है उसका इतना दर्ण प्रेंच अजी ने किया है कि आप को याद होगा मुझे अभी भी याद है कि 120 रुपए का हिसाब लगाते हैं होरी और सोभा अपस में निकाल ले रहे हैं और जैसे ही यह सब निकाल ले के बाद जब उसमें भी फिर बच जाता है कि तुमने इतना मुझसे लिया था उसका व्याद समेट इतना हुआ कुल मिलाके 25 रुपए होरी के हाथ में आते हैं 120 रुपए में इस बीच में प्रहिम चंजी ने यह भी दिखाया है कि उख निकालते वक्त जो सवाइन है जो दुलारी है वो भी सूध खोरी करती है वो भी आ गई थी उन्होंने भी तमाम जंजट किया बहुत वहां पर क्लेश किया कि मेरे पैसे दे दो और तो हुरी ने में यह हुआ था 43 अध्यान में कि होरी क्यार्थ में 25 रुपए थे जिसको वो देख रहा था बेबसी के नजरों से कि इसका वो क्या करें और उसमें पंक्ति कहीं भी है उसमें कि आप ही रख लो मैं क्या करूंगा इसका जब वो यह कहता है तो पंडिक दातादीन बहुत त ताड़ना तॉर्चर बेबसी भूख और यही सब किसानों के हिस्से में आ रहा है और होरी उसका प्रतनिदित्ट कर रहा है उस वर्व का जिससे सर्वहारा कहा था निरालजी ने मुझे यान आ गया जो अपना सब कुछ लगा देता है लेकिन सब कुछ हार भी जाता है अन् और कुछ भी हात में नहीं है उसके तो सोभा और होरी सोभा को थोड़ा सा रविलुशनरी दिखाया प्रेंच जी ने वह पूरी रहनीती बनाता है कि मैं बताऊंगा ही नहीं इन साहुकारों को कि मेरी रूख निकल गई है मैं ऐसे कर लूँगा मैं छिपा के कर लूँगा हरी उससे कहता है दूब यह सब और वां गैश वही हुआ सोभा को बिंधां नहीं मिला होRE को कुछ नहीं मिला और जो गिरधरी कारैंट को टंच से पूछता कि तोम्हें हैं एकर पूरी मेरा कुछ मिलनाइया थे में कुछ नहीं मिलेगा तो कमसे भुलाया जाए, चवाले स्वा अध्याय सुनिया आगया, होरी घर पहुचा तो रूपा पानी लेकर दोड़ी, सोना चिलम भर लाई, धन्या ने चबेना नमक लाके रख दिया, सभी आशा भरी आँखों से उसकी ओर ताकने लगे, दुनिया भी चौकट पर खड़ी होई थे होरी उदास था, कैसे मुहाद धोए, कैसे चवे ना खाए, ऐसा लज्जित ग्लानित था मनुहत्या करके आया, धन्या ने पूछा कितने की तौल हुई, एक सो बीस मिले पर सब वही लुट गए, धेला भी नहीं बचा, धन्या सिर से पाउं तक भस्म हो गई, मन में ऐसा उ जनजाल से जान भी नहीं छूटती, उठा कर सारे रुपए बहनोरियों को दे दिये, आज अब कौन सी आमदनी हैं जिससे गोई आएगी, हज में क्या तुम मुह जोतोगे, हल में क्या मुझे जोतोगे, आप जोतोगे, मैं कहती हूँ तुम बूरे हुए, तो मैं तुमारी अकल भी नहीं आई कि गोई भर के रुपए तो निकाल लिते, कोई तुमारे हाथ से थीन थोड़े ही लेता, पूस की ठंग और किसी की दे पर लगता नहीं है, पूस की ठंग यही डिसेम्बर जेन्वरी, ले आओ सब को नदी में डुबा दो, सिसक सिसक कर मरने से तो एक द पड़ी इत्मी देग मुस की समझ में यह बात आने लगी थी कि महाजन अब सिर पर सबार हो जाए और अपने हाथ में रुपए हो, और महाजन जानता हो कि इतने रुपए हैं तो आसामी कैसे अपनी जान बचा सकता है, होरी सिर नीचा की अपने भागी को रो रहा था, धनि और भी तो मिलेगी मजूरी करके खाएंगे, धनिया ने पूछा कहा है इस गाव में मजूरी और कौन से मूल लेकर तो मजूरी करोगे, महतो तो नहीं कहलाते, होरी ने चिलंके कई कश लगाकर कहा मजूरी करना कोई पाप नहीं है, मजदूर बन जाएं तो किसान हो जाता ह किसान विगार जाए तो मilingual हो जाता है मलदोरी करना हुआ बागय में ना होता तो ये सब विपत्ति क्यों आती क्यों गाय मरती क्यों लड़का नालाइक निकल जाता मतलब आप देखे कर घ सि हो जाता है जब निरंतर उसे विपत्यों का सामना करना पड़ता है धन्या ने बहु और बेटियों के ओर देकर कहा तुम सब के सब क्यों घेरे खड़ी हो जाकर अपना काम दंदा देखो वे और हैं जो हाट बजार से आते हैं तो बाल बच्चों के लिए दो चार पैसे की कोई की कोई चीज लाते हैं यहां तो यह लोग लग रहा होगा कि रुपए तुड़ाएं कैसे एक कम न हो जाएगा इसी सेंट की कमाई में बरकत सही जो खरच करते हैं उन्हीं को मिलता एं जो न क्हा सके क्योंने रुपए मिलें तो मिलें क्यों जमीन में गाडनी के लिए होरी ने खिलकलाकर पूछा कहा है वे गाड़ी हुई थाती जहां रखी होगी कि रोना तो यह हैं कि जानते हुए भी कि पैसे के लिए मरते हैं चार पैसे की कोई ठीज लाकर बच्चों के हाथ पे न रख देते तो पानी में न पड़ जाते जिंगरी से तुम कह देते कि एक रुपया मुझे दे दो नहीं तो मैं तुमारा एक पैसा नहीं दूंगा जाकर अदालत में ले लेना वो जरूर दे देता होरी लजजि भर के ठके मांदे घर आये हैं और अम्मा कोसने रगी महाजन गला दबाए था तो क्या करते बिचारे तो बैल कहां से आएंगे महाजन अपने रुपय चाहता है उसे तुम्हारे घर के दुख़णों से क्या मतलब अम्मा वहां होती तो महाजन को मजा चखा देती अभागा रो कर जाता जुनिया ने दिल लगी की तो यहां रुपय की कौन कमी है तो महाजन से जरा हस बोल दो देखो सारे रुपय चोड़के जाएगा सच कहती हूँ दादा का सारा दुख तले दुर दूर हो जाएगा सोना ने दोनों हाथों से उसका मू दबा कर का बस चुप रहन नहीं कहे देती हूँ अभी जाकर अमा से माता दीन की सारी कले खोल दूंगी तो रोने लगोगी जुनिया ने पूचा क्या कह दोगी अमा से कहने की कोई बात भी तो होनी जाएगा זה जब वो किसी भाहने से घर में आही जाता है तो मैं क्या कह दूं कि निकल जाओ थिर मैं म जान जाओंगी कि तुम्हारे भहियाने वहां किसी को रख लिया है तब कि नहीं चलाती तब मेरे उपर किसी का कोई बंदन नहीं रह जाएगा अभी तो मुझे विश्वास है कि वो मेरे हैं मेरे कारण उने गली-गली ठोकर खाना पड़ रहा है हसने बोलने की बात न्यारी ह पर मैं उनसे विश्वास घात नहीं करूँगे जब एक से दोका हुआ तो वह किसी का नहीं हो सकता जो एक से दोका हुआ वो किसी का नहीं हो सकता सोभा ने आकर होरी को पुकारा और पटे शुरीक रुपए उसके हाथ में रखकर बोला भहिया तुम जाकर ये रुपए लाला को देदो मुझे उस घड़ी न जाने क्या हो गया था होरी रुपए लेकर उठाई था कि शंक की धुनी कानों में आ गई गाउं के उस सिरे पर ध्यान सिंग नाम की ठाकुर रहते थे पल्टन में नौकर थे और कई दिन हुए दस साल के बाद राजा रजा लेकर आये थे बगदाद अधन सिंगापूर वर्मा चारो तरब घूम चुके थे अब व्या करने की धुन में थे इसलिए पूजा पाठ करके ब्रामणों को प्रसन करना चाहते थे होरी ने कहा जान पढ़ता है सातो अध्याय पूरे हो गए आर्ती हो रही है सुवा बोला हाँ जान तो पढ़ता है चलो आर्ती कर लेते हैं होरी ने चिंतिव भाव से कहा तुम जाओ मैं थोड़ी देर में आऊंगा ज्यान सिंग जिस दिन आये थे सब के घर सेर सेर भर मिठाई बैना भेजी थी होरी ने जब कभी रास्ते में उनसे मुलाकात होई कुशल पूछते थे उनकी कथा में जाकर आर्ती में कुछ न देन कि कौन आया कौन नहीं आया वजाकर खाट पर लेट रहा मगर उसके घर्दै मसूस कर मसूस कर रह जाता था उसके पास एक भी पैसा नहीं है तामी का भी सिक्का नहीं है आर्ती के पुन्य और महात्म का उसे बिलकुल ध्यान नहीं था बात थी क passiert दो सबकिर Spring में उसको बड़पन दिखाने की ललक कहां तक ले आई है सहसा वैं उठा लोग क्यों मर्यादा की गुलामी करें मर्यादा के पीछे आर्थी का पुर्ण क्यों छोड़े छोड़े लोग हसेंगे तो हसलेंगे उसे परवा नहीं है भगवान उसे को कर्म से बचाय रखे वो और और कुछ नहीं चाहता अब वो ठाकुर की ओर ठाकुर के घर की ओर चल पड़ा था मैं देख पा रही हूं को अगले अध्याय में प्रेंचंजी जो है फिर से हमें किसी दूसरे परवेश में ले जा रहे हैं इसलिए मैं आज ये 44 वा अध्याय यहां खतम करें हूं अगले सब्ता 45 अध्याय में आप से फिर मुलाकात होगी बने रहें रचना के साथ और गु जोह जो है खिलिए